सो जय हिंद दोस्तों, मैं हूं shubham और गाइज़ यहाँ पे आज है तेईस दिसंबर और AKTU की तरफ से आज चार सर्कुलर जारी किए गए हैं। तो यहाँ पे जो चौथा नंबर सर्कुलर है उसके बारे में अगर मैं आपको बता दूं तो ये जो है सर्कुलर, इसमें बताया गया कि आपका जो स्कॉलरशिप डेट है वो एक्सटेंड हो गई है दस जनवरी तक। तो अगर आप जिन्होंने नहीं भरा है वो लोग जाके भर सकते हो, अभी भी टाइम है आपके पास। इसके अलावा गाइज़ ये जो तीनों सर्कुलर है ये दोबारा मतलब जारी किए गए। इससे पहले ये पंद्रह तारीख को, पंद्रह दिसंबर को जारी किए गए थे। ये तीनों सर्कुलर जो है ये रिलेटेड हैं जो कि सात जनवरी को एग्ज़ाम होने वाला है उससे। तो इन तीनों सर्कुलर को मैंने यहाँ पे ऊपर ओपन कर लिया है, देख सकते हो आप लोग ये तीनों, ठीक है। तो इसे मैं एक एक करके आपको बता देता हूँ। सो गाइज यहाँ पर देखिए एक पहला सर्कुलर जो है, इसमें देखिए पूरे सेंटर की लिस्ट दी गई है कि जो भी आपका सात जनवरी से एग्ज़ाम होने वाला है, सात तारीख से, वो किस किस सेंटर पर होगा। तो यहाँ पर देख सकते हो सभी कॉलेजों के नाम है, यहाँ पर जगह किस जगह पर होगा वो, मतलब वो कॉलेज कहाँ पर स्थित है वो चीज़ यहाँ पर लिखी है। सो यहाँ देख सकते हो लगभग बयालीस कॉलेजेस हैं जहाँ पे एग्जाम होने वाला है, ठीक है। तो इसके अलावा गाइज यहाँ पे अगर मैं दूसरा सर्कुलर खोलूँ तो दूसरे सर्कुलर में आप लोग देख सकते हो। सो गाइज यहाँ पे आप लोग देख सकते हो जो भी आपके सब्जेक्ट हैं सारे, उन सब सब सब्जेक्ट की यहाँ पे देख सकते हो कितने तारीख को कितने बजे एग्जाम टाइमिंग क्या रहेगी, पेपर कोड या और बाकी यहाँ पे सेमेस्टर देख सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे सारी चीज़ें लिखी गई है, यहाँ पे देख सकते हो लगभग इकहत्तर पेजेस हैं। तो मैं पूरा तो आपको दिखा नहीं सकता, मैंने आपको बता दिया। सो गाइज ये तीसरा और आखिरी जो है सर्कुलर आप लोग देख सकते हो, इसमें देखिए क्या बताया गया, जो भी आपके जो आपका जो कॉलेज है उसका सेंटर कहाँ गया है। यहाँ पर देखिए ये पूरा सेंटर है, इधर जितने हैं ये सब सेंटर हैं, इधर आपका कॉलेज का नाम इधर लिखा होगा, ठीक है। तो आप लोग बस इतना ध्यान दीजिए कि आपका कॉलेज का नाम कहाँ पे है और इधर आपका जिधर सेंटर गया है यहाँ पे लिखा होगा, ओके। तो आप लोग यहाँ से देख सकते हो। तो यही कुछ चीज़ें थी जो कि आपको बतानी थी कि दोबारा सर्कुलर जारी कर दिया गया है। कई लोग मतलब एक्चुअली पंद्रह तारीख को जो जारी किया गया था उसमें AKTU ने कहा था कि इसमें अगर संशोधित करवाना है इसको तो आप मुझे मेल कर सकते हो। तो कई लोगों ने मेल किया होगा, तो AKTU ने इसी वजह से दोबारा संशोधित करके दोबारा जारी किया, मतलब जो भी सर्कुलर था, ठीक है। तो यही था दोस्तों आज की इस वीडियो में, मैंने तीन सर्कुलर जो आए थे उसके बारे में आपको बता दिया और सभी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप लोग वहां पे क्लिक करके डाउनलोड करके अपने व्हाट्सअप ग्रुप में शेयर कर सकते हो। तो मिलता हूं मैं इसी तरह की एक नई वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, बाय बाय, जय हिंद।